हमारे देश में शांति है, इसलिए हम हर वक्त ये महसूस करते हैं कि हम सुरक्षित हैं। लेकिन इस समय जो मौजूदा हालात हैं, दुनिया के अलग-अलग कोनों में इस तरह की हलचलें हैं जो ये इशारा देती हैं, ये संकेत देती हैं कि कहीं हम विश्व युद्ध की ओर अपने कदम तो नहीं बढ़ा रहे हैं। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं अपर्णा मौजम और मेरे साथ मेरे सहयोगी पुनीत मिश्रा, जो बताएंगे कि ये आहटें क्या कह रही हैं और आज हम क्यों यहाँ पर खड़े हैं आपसे बातचीत करने के लिए। पुनीत।
बिल्कुल, देखिए अ, बात यह है कि अ, दुनिया में युद्ध लगातार चल रहा है। एक तरफ अ, हमास और इज़राइल के बीच में युद्ध चल रहा है। कल खबर आई कि हिजबुल्लाह ने रॉकेट दाग दिए, अ, फिर इज़राइल ने अपने फाइटर जेट्स उतार दिए। तो ये ये खबरें लगातार सामने आ रही हैं। और दूसरी तरफ यूक्रेन और रशिया के बीच जंग चल रही है और इसलिए ये डर बना रहता है कि अगर ये जंग चल रही है तो ये जंग कहीं और ना बढ़ जाए, ये जंग की आहट ऐसा ना हो कि पूरी दुनिया के देशों को अपने साथ ले ले और थर्ड वर्ल्ड वॉर की जो बात चल रही है वो हो जाए।
बिल्कुल आपने सही कहा, थर्ड वर्ल्ड वॉर, इसकी आहट भी हमें डराने का काम करती है, लेकिन विश्वास होता है हमें NATO पर। यहां मैं NATO का जिक्र क्यों लेकर आई हूं और क्यों इस जिक्र में तुर्की का रोल जो है वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, किस तरह से वो यहां पर एक नए समीकरण की ओर इशारा कर रही है, पुनीत जरा आप समझाएं।
देखिए, नए समीकरण दरअसल ये है कि NATO जो है वो आ, सोवियत संघ आपको जब आ, याद होगा कि जब टूटा था तो आ, उसकी बढ़ती रफ्तार को रोकने के लिए 1949 में NATO का संगठन बनाया गया और उसमें उसकी कोशिश हमेशा से ये रही है, क्योंकि america आ, उसकी अगुवाई करता है तो उसकी हमेशा से कोशिश ये है कि उसमें और सदस्य देशों को जोड़ा जाए और रशिया के खिलाफ और मजबूत किलेबंदी कर ली जाए।
हम्म, हम्म,
इसमें क्या है कि राजनीतिक के साथ साथ सैन्य संबंध भी इन देशों के आपस में होते हैं और इसमें कुल अभी 32 देश मौजूद हैं। अब इसमें एक देश है america भी है और दूसरी तरफ Turkey भी है जिसका आप जिक्र कर रही थी। तो ये जो है इसके पीछे की कहानी क्या है ये मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन ये बात जो है अभी जो आपने कहा था कि NATO है तो भरोसा है, तो ये बात सही है, लेकिन क्या NATO है और आगे भी रहेगा? क्या वार्सा जैसी स्थिति जो वार्सा पैक्ट जो हुआ था, क्या वैसी स्थिति NATO के साथ हो सकती है? क्या NATO में टूट पड़ सकती है? सवाल ये भी है, क्योंकि केवल ये रूस और यूक्रेन ही नहीं युद्ध लड़ रहे हैं, बल्कि एक तरफ अगर आप देखें तो यूक्रेन को पूरी तरह से NATO का साथ है, दूसरी तरफ रूस भी कई लोगों को अपने साथ में ले रहा है। और दिलचस्प बात यह है, खबर यह है कि जिस Turkey की आप बात कर रही थी, रूस Turkey दोनों साथ आकर खड़े हो रहे हैं और ये हाँ, ये बहुत बड़ी बात है।
ये बहुत बड़ी बात है।
26 तारीख को ये खबर सामने आती है कि NATO का सदस्य Turkey जो है वो रूस की सेना के साथ मिलकर syria की बॉर्डर पर सैन्य अभ्यास कर रहा है।
बत्तीस देश हैं और उसमें से एक Turkey, वो मिल जाता है किसके साथ जाकर? रशिया के साथ जाकर, जिसके खिलाफ अब तक NATO खड़ा हुआ नजर आ रहा है क्योंकि यूक्रेन के वो साथ है। और यहाँ पर अगर बत्तीस में से एक खिसक गया पुनीत, तो क्या टूट से देखें हम?
देखिए, बात यह है कि 32 में से एक खिसकने वाली बात नहीं है और सदस्य तो अभी भी Turkey जो है वो NATO का ही है, ठीक है, लेकिन अंदर ही अंदर नहीं होता है कि एक ग्रुप जो बना हुआ है उसमें लॉबी लॉबी बन रही है, ताकत का जिसको कहते हैं शक्ति प्रदर्शन, क्योंकि अभी कुछ वक्त पहले 2003 में जब वहाँ के नए Turkey के नए राष्ट्रपति एर्दोआन जब से आए हैं तब से उनकी एक पॉलिसी अलग है।
हाँ, लॉबी बन रही है, हम्म हम्म
और दूसरा कि Turkey अपने आप को ये दिखाना चाहता है कि हमें भी कुछ पावर है।
और एर्दोआन ने कहा था, याद होगा, कि इजराइल को घर में घुसकर मारेंगे।
यस, इसराइल को घर में घुसकर मारेंगे, मैं उसके पर आता हूँ और क्या कर सकते हैं ये भी। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि एक तरफ NATO में Turkey है, लेकिन दूसरी तरफ उसकी दोस्ती ऐसे देशों से है जो कि america के एक प्रकार से दुश्मन है या america जिनसे चिढ़ता है, america नहीं चाहता कि वो आगे बढ़ें, चाहे वो बात ईरान की हो, चाहे बात वो लेबनान की हो, चाहे बात फिलिस्तीन की हो, चाहे बात चाइना की हो।
हम्म
और इनके साथ गलबहियां कौन कर रहा है? Turkey गलबहियां कर रहा है, पाकिस्तान के साथ कर रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि एक तरफ america का एफ थर्टी फाइव जो फाइटर जेट है, fifth generation stealth fighter jet है, उसको डेवलप करके america उसे बाजार में, सैन्य बाजार में, दुनिया के बाजार में बेचने की तैयारी में है। तो उसी के कंपटीशन में, दिलचस्प यह है कि उसी के कंपटीशन में Turkey दो हज़ार नौ, दो, माफ कीजिएगा, 2016 में एक नया प्रोजेक्ट उतारता है और ये प्रोजेक्ट है fifth generation stealth fighter jet का, जिसका नाम रखा गया के ए एन एन, मतलब कान।
हम्म
और ये जो है ये टक्कर देगा।
हम्म
और अगर बाजार में देखा जाए तो america और Turkey की टक्कर इस मामले में भी होगी। तो कहीं ना कहीं Turkey जो है america को हर मोड़ पर या हर जहां पर भी मौका मिलता है वो कड़ी टक्कर देने की कोशिश america को कर रहा है।
आंखें दिखा रहा है।
आंखें दिखा।
लेकिन पुनीत, मेरे मन में एक सवाल यहाँ पर ये उठता है कि america सुपर पावर है, वो हमेशा से खुद को हर किसी के ऊपर एक एज लेने की कोशिश करता हुआ दिखाई देता है, वो प्रेजेंट भी करता है खुद को ऐसे। ऐसे में Turkey का उसे आंखें दिखाना, तेवर दिखाना, वाकई Turkey में इतनी मजबूती, इतनी ताकत है या वो किसी और के इशारे पर काम कर रहा है?
नहीं देखिए, ताकत और मजबूती की बात नहीं है एक्चुअल में। देखिए वो इससे पहले जब हम NATO की जब बात कर रहे थे तो रशिया भी चाहता है, रशी दरअसल यूक्रेन भी शामिल होना चाह रहा था NATO में, लेकिन युद्ध शुरू हो गया तो NATO की तरफ से कहा गया कि अभी युद्ध चलने दीजिए, युद्ध शांति होगी उसके बाद आप NATO में शामिल हो सकते हैं।
हम्म
बात दरअसल ये है कि इतने सारे देश हैं NATO में, लेकिन रूस अकेला मोर्चा लड़ाए हुए और उसको समर्थन भी कुछ देशों का बाहर से ही सही मिलता है।
हम्म।
तो बात यह है कि NATO हमेशा विस्तार करने की कोशिश कर रहा है और इसमें अगर Turkey जैसा कोई व्यक्ति मौजूद है तो क्या वो तोड़ देगा?
हम्म।
और तोड़ देगा तो सबसे बड़ी बात मैंने आपको क्यों बताया, ये कान वाली कहानी क्यों बताई? कान वाली कहानी इसलिए बताई कि Turkey इसके जरिए अपनी क्षमताओं का प्रदर्शन कर रहा है और america तो सक्षम है ही, ये हम जानते हैं, लेकिन Turkey अगर क्षमताओं का प्रदर्शन कर रहा है तो NATO के ही कुछ सहयोगी जो हो सकता है कि शायद सामने तो ना कहें, सामने ना कहें, america के साथ में रहने की बात भले ही करते हों और हाँ में हाँ मिलाते हों, हाँ, लेकिन हो सकता है कि आने वाले वक्त में अगर NATO में टूट पड़ती है तो हो सकता है कि ये इसमें टूट का सबसे बड़ा कारण या उसको तोड़ करके अलग एक संगठन बनाना या अलग भूमिका निभाने में Turkey की सबसे बड़ी भूमिका रहेगी।
हम्म। डिप्लोमेटिक मजबूरियां क्योंकि उनकी है। हम्म।
सबसे बड़ी बात यह है कि आ, इस्लामिक सोच के आधार पर जो देश काम करते हैं, जैसे कि लेबनान की बात हो गई, फिलिस्तीन के syria की बात हो गई, और ये सब जो है आर्मेनिया की बात हो गई, ये सारे देश जो हैं, ये सारे देश का समर्थन करता है Turkey.
हम्म। syria. हम्म।
इजराइल में कहता है कि हम घुसकर मारेंगे। हमास जिसको आतंकी संगठन, देखिए ये NATO का जो मुखिया एक प्रकार से कह लीजिए america, वो ये कहता है कि हमास एक आतंकी संगठन है, लेकिन Turkey उसे एक ऐसा संगठन मानता है जो अपने लोगों के लिए, अपनी जमीन के लिए लड़ाई लड़ने का काम कर रहा है, और इसलिए कहता है कि हम इजराइल को भी घुसकर मारेंगे।
हम्म। हम्म। और जो यहाँ पर पुनीत, जो तमाम चीज़ें आपने समझाई बखूबी, डिकोड हम यहाँ पर लगातार कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो मौजूदा घटनाक्रम हुआ है, इसराइल पर हमला हो रहा है, रशिया में घुसकर यूक्रेन मार रहा है, उसे अपनी बिल्डिंग का ड्रोन से हमला जो हमने देखा, ड्रोन से आज सुबह खबर है कि ड्रोन से हमला कर दिया, बिल्कुल नाइन इलेवन की याद दिला दी।
जी
तो कहीं ना कहीं जो अलग-अलग हलचलें हैं, क्या उन्हें हम इंटरकनेक्ट कर सकते हैं? एक बड़ी उथल-पुथल का ये इशारा है।
देखिए, बड़ी उथल-पुथल का बिल्कुल इशारा है, क्योंकि इस इजराइल में कल जो कुछ हुआ, हिजबुल्लाह ने रॉकेट दागे, 300 रॉकेट दागे, वहां पर इमरजेंसी घोषित कर दी गई 48 घंटों के लिए। ये क्या बताता है? एक तरफ आप सोचिए कि इजराइल और हमास के बीच शांति समझौता हो सके उसके लिए america कोशिश कर रहा है, दूसरे जो मिस्र कोशिश कर रहा है, और और भी कई देश हैं जो कोशिश में लगे हैं कि शांति हो जाए, लेकिन हो नहीं रही है, हमले लगातार हो रहे हैं। दूसरी तरफ यूक्रेन ने जिस तरीके से कब्जाया है रूस के हिस्से को, कुर्स्क के 35 किलोमीटर अंदर घुस गया वो, तो आपको क्या लग रहा है कि देखिए रूस क्या इस बात को हजम कर पाएगा?
हम्म। हम्म।
रूस इस बात को किसी भी कीमत पर, क्योंकि रूस ने अटैक किया था और आज एक तरफ तो यह कहा जा रहा था कि रूस पावरफुल है, यूक्रेन को कब्जा लेगा, लेकिन यूक्रेन ने उसकी जमीन पर कब्जा कर लिया, तो पूरी दुनिया में मैसेज क्या जा रहा है, रूस के प्रति मैसेज क्या जा रहा है। दूसरी तरफ रूस में आज फिर से हमला हो गया।
कि वो यूक्रेन जैसे छोटी सी कंट्री से भी निपट नहीं पा रहा है।
बात केवल वहां यूक्रेन की बात नहीं है ना, बात यहाँ पर फिर वापस NATO वाली आ जाती है, NATO की भी आ जाती है, क्योंकि NATO यूक्रेन तो कुछ नहीं कर रहा है, यूक्रेन को पैसा मिल रहा है, यूक्रेन लड़ाई लड़ रहा है, सारे NATO देश जो हैं वो अपने हथियार पहुंचा रहे हैं, अमेरिका की तरफ से भी हथियार पहुंचाए जा रहे हैं, बैक एंड सपोर्ट पूरा मिल रहा है।
पावर टसल किया जाती है। हाँ हाँ हाँ, बैक एंड सपोर्ट पूरा मिल रहा है।
और इसीलिए रूस को भी अपने आप को ये प्रूव करना पड़ेगा, पूरी दुनिया में दिखाना भी तो है, पूरी दुनिया में अपनी पावर भी दिखानी है।
हम्म
और आप कहाँ लड़ने चले थे, कहाँ कब्जाने कब्जा करने चले थे और कहाँ स्थिति बिगड़ गई, आपकी जमीन पर कब्जा कर लिया तो आपकी तो नाक कट गई, और नाक कट गई तो नाक का सवाल, साख का सवाल जो है वो पावर वर्चस्व की लड़ाई जो है वो है।
हम्म हाँ, पावर टसल, वर्चस्व की लड़ाई,
और इस बीच भारत सबसे अगर देखा जाए तो अभी प्रधानमंत्री ने यूक्रेन का भी दौरा किया और उसके पहले रूस का भी दौरा किया, लेकिन सवाल रशिया की मीडिया में भी यही उठे और पूरे इंटरनेशनल मीडिया में यही सवाल उठे कि क्या मध्यस्थता प्रधानमंत्री करने जा रहे हैं।
बहुत ही इंटरेस्टिंग तस्वीरें सामने आई थी जहां पर zelensky के कंधों पर उन्होंने हाथ रखा हुआ था।
जी
वो जो पूरा संवाद था उनका बहुत ही आ, कि जिस तरह से यूक्रेन ने वो युद्ध का दंश झेला है, उन तो वो मार्मिकता दिखी थी तस्वीर में, और वो पुतिन से गले मिले थे।
देखिए, बिल्कुल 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 पुतिन से गले मिले थे। देखिए, बॉडी लैंग्वेज जो है ना वो बहुत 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 इंपॉर्टेंट रहती है, और बॉडी लैंग्वेज से आप क्या मैसेज देना चाहते हैं, क्या बताना चाहते हैं, वो एक अलग चीज़ है।
हाँ,
अंदर खाने क्या बातें होती हैं वो अलग चीज़ें होती हैं। हालांकि पूरी तरीके से भारत जो आ, स, आ, जो सहयोग है, वहाँ जो नुकसान हुआ है अस्पताल के, मानवीय सहायता जो जिसे कहा जाता है, उसको देने के लिए भारत पूरी तरह से तैयार है। भारत हमेशा तटस्थ की भूमिका में रहा है।
हम्म,
कूटनीतिक और शांति से चर्चा करने पर भारत हमेशा जोर देता रहा है। तो भारत की ये परिस्थिति है। और अब भारत के बारे में अगर कहा जाए तो भारत ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर।
ना काऊ से बैर।
इस
पुनीत, एक और बात मैं एक और आखिरी चीज आप समझना चाहूंगी आपसे, जो इसराइल का एक बार मैं फिर से जिक्र कर रही थी, क्योंकि इसराइल जो है मुस्लिम देशों से घिरा हुआ है, उसके बावजूद भी एक लड़ाई अपने स्तर पर आ, मजबूती है लड़ने की वो बात कर रहा है। लेकिन क्या अब हम माने कि जो बाकी तमाम जो मुस्लिम देश हैं वो घेराबंदी कर रहे हैं?
देखिए, घेराबंदी कर रहे हैं और इसीलिए मैं ये कह रहा हूँ, फिर वापस घूम फिर के जो बात शुरू हुई Turkey से वहीं पर आ जाती है कि Turkey का जो जो जिस तरीके से Turkey काम करता है, Turkey मुस्लिम राष्ट्र की राष्ट्रों की जो सोच है उस अनुसार Turkey काम करता है और Turkey यही कर भी रहा है और समर्थन करता है, लेबनान को भी समर्थन करता है, ईरान को भी समर्थन करता है और बाकी जो देश हैं उन उन सभी को समर्थन करता है।
हम्म हम्म
तो एक बड़ी लड़ाई तो हो सकती है, बड़ी लड़ाई हो सकती है निश्चित रूप से, क्योंकि Turkey की भी सोच वैसी है और NATO में रहते हुए सोच वैसी है।
हम्म।
तो क्या जो तीसरे विश्व युद्ध की जो हम बात कर रहे हैं वो हो, भगवान करे ना हो, लेकिन उसके पहले एक बहुत बड़ी टूट तो जरूर हो सकती है NATO में, क्योंकि ये जैसे कहते हैं ना कि पूत के पांव पालने में नजर आ जाते हैं या लक्षण नजर आ जाते हैं, तो ये लक्षण हैं Turkey के।
तो संकेत से संकेत नहीं है, संकेत आने वाले कल की तरफ बहुत बड़ा इशारा भी कर रहे हैं। उन इशारों को समझने की कोशिश हम लगातार कर रहे हैं। पुनीत आपको समझाते रहते हैं वक्त वक्त पर जिस तरह से तमाम समीकरण समय पूरे विश्व की राजनीति में देखने को मिल रहे हैं, जो हलचलें हो रही हैं, पर्दे के पीछे भी है, पर्दे के आगे की हलचलें, उनको लगातार डिकोड हम करते रहेंगे पुनीत मिश्रा के सहयोग से। फिलहाल इस डिजिटल संवाद में इतना ही। नमस्कार।
धन्यवाद।